जी अस्सलाम वालेकुम, welcome back to our YouTube channel. कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब ठीक ठाक होंगे। तो थंबनेल तो आप लोगों ने देख ही लिया होगा। एज़ यूजुअल कोई भी अपडेट होती है, कोई भी न्यूज़ होती है, तो मेरा काम होता है कि आप लोगों के साथ शेयर करना। मुझे लग रहा होता है जो भी चीज़ आप लोगों के लिए हेल्पफुल हो, मैं उसको जल्दी से जल्दी आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो आज भी ये वीडियो मुझे अच्छी लगी थी, मुझे लगा था कि मे बी इससे काफ़ी लोगों की हेल्प हो जाए, मे बी कुछ लोगों को ना भी पता हो अभी तक, तो अगर मैं वीडियो बना दूं तो काफ़ी ज़्यादा लोगों को पता चल सकता है। तो चलें जी स्टार्ट करते हैं वीडियो को। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि नेक्स्ट भी अगर कोई भी अपडेट हो तो आपको जल्दी से जल्दी मिल सके। और इसके अलावा वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाजमी लाइक कर दीजिएगा। ओके, तो जी यहाँ पे हमारे पास आपने थंबनेल में देखा कि बिल्कुल यही था और इसी चीज़ को हमने आज एक्सप्लोर करना है। सबसे पहले तो मैं अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि ये जो प्रोग्राम है ये सक्सेसफुल हो और बहुत सारे अनएम्प्लॉयड जो लोग हैं उनको एम्प्लॉयमेंट मिल जाएगी। ठीक है, तो आमीन, अल्लाह ताला ऐसा ही करे, आप भी आमीन कह दीजिएगा प्लीज़। अच्छा जी, अब हम देख लेते हैं कि इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, चलें, ठीक है ना, अबाउट। और वैसे वीडियो को लंबा नहीं करना, बहुत शॉर्ट एंड वे में मैंने इसको तरतीब दिया हुआ है, सारी चीज़ों को हाईलाइट किया हुआ है, जो जो आपको बतानी है वो बताऊंगी और इसके बाद इंशाल्लाह आप लोग इसमें अप्लाई कीजिएगा। अल्लाह करे तो अगर ये हेल्पफुल रही, मतलब अगर सक्सेसफुल रही तो हेल्पफुल भी होगी हमारे लिए इंशाल्लाह, और अगर नहीं भी तो फिर भी हमें ये अपॉर्चुनिटी है हमारे पास, तो मेरे ख्याल से इसको अवेल ज़रूर करना चाहिए। मतलब हमें अपनी तरफ से कोशिश करनी चाहिए, बाकी फिर अल्लाह मालिक है। सबसे पहले अबाउट में आते हैं तो देखते हैं, नहीं जी उससे पहले मैं आपको इसकी डेडलाइंस बताना पसंद करूँगी। Twelve days, twenty first hours, fifteen minutes and thirty nine seconds. ठीक है, सेकेंड्स तो सेकेंड्स में काम हो रहे हैं। ठीक है, आपने जल्दी से जल्दी कोशिश करना है कि इसमें अप्लाई कर लें। आपने जस्ट चेक करना है आप एलिजिबल हैं, अगर हैं तो बिल्कुल भी देरी नहीं करनी, आपने इसके लिए अप्लाई कर देना है। अबाउट देख लेते हैं थोड़ा सा इसका कि भाई है क्या इसमें। तो यहाँ पे हमारे पास अबाउट अस आ चुका है। On the directions of the Prime Minister of Pakistan Mister Shehbaz Sharif, the Ministry of Planning, Development and Special Initiatives has launched the Ba-Ikhtiyar Naujawan Internship Program to ensure the economic empowerment of Pakistan's youth. MashaAllah. The program is pursuing this mission by awarding 60,000 paid internships to young graduates across Pakistan. Thank you so much, Jazakallah. This portal provides a one-stop shop for the eligible youth to apply for Ba-Ikhtiyar Naujawan Internship Program. Despite lengthy uh, stints at educational institute, gaps remain among Pakistan's young graduates in terms of marketable skills and practical experience. This serves as a barrier to their entry in the job market and underlies their high unemployment rate. The Prime Minister's Ba-Ikhtiyar Naujawan Internship Program is breaking these barriers for young graduates by equipping them with requisite uh, requisite skills through off job and on job training and providing them with the work experience they require for entering the market, job market. Thank you so much, जज़ाकल्लाह, आपने हम हम लोगों के लिए इतना सोचा जी। Please create an account on this portal through register feature, log into your personalized dashboard and apply to internship opportunities available in various fields. ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया आपका जी, आप भी शुक्रिया कर दें प्लीज़ इनका। और अब हम स्टार्ट करते हैं अगला प्रोसेस, ठीक है। उससे पहले देख लेते हैं होस्ट ऑर्गेनाइजेशन कौन-कौन सी होंगी, public, private and development sector organisations, ठीक है। और ड्यूरेशन क्या होगी, सिक्स टू ट्वेल्व मंथ होगी, ठीक है। और जो आपका स्टाइपेंड होगा वो कितना होगा, twenty five thousand to forty thousand, ठीक हो गया। ये चीज़ें देख ली। अब मैं एक और आपको चीज़ बता देती हूँ, कॉन्टैक्ट टास्क का जो सेक्शन है उसको भी देखना ज़रूरी है, क्योंकि, अ, जब मैं इस पे रजिस्टर कर रही थी तो, अ, इस साइट का ना कोई इशू चल रहा था, तो फिर मैंने क्या किया था कि मैंने इनको इस ईमेल पे मेल करी थी और इनको बताया था कि भाई काम नहीं सही करी तो इसका काम सही करें। और उसके दो दिन बाद, I think so एक दिन बाद ही फिर, उम, इन्होंने थोड़ा सा बताया था कि अच्छा एक दो दिन में ये सही हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको भी किसी किस्म का कोई इशू आ रहा हो तो आपने क्या करना है, इस ईमेल पे मेल कर देनी है, या फिर ये नंबर भी है, यहाँ से भी आप कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो अगर कोई करीब तरीन है तो मेरे ख्याल से तो डायरेक्ट ही चले जाए तो अच्छी बात है। खैर वो बात की बात है, ये आपको इनसे कांटेक्ट करने का वे बता दिया। अब हमने क्या करना है, जो मेन थिंग है हमने करना है यहाँ पे रजिस्टर, ठीक है। रजिस्टर करने का कोई प्रोसेस लंबा चौड़ा नहीं है, बेसिक सी चीजें हैं, आपने जस्ट जाना है, इंफॉर्मेशन पुट करनी है और आपने रजिस्टर कर लेना है। देखें जी, first name, last name, email, C N I C, password, repeat password, date of birth, C N I C, issue date, बहुत बेसिक सी इंफॉर्मेशन है, ये आप इजीली यहाँ पे पुट कर सकोगे, कोई भी बताने की जरूरत नहीं है। आपने यहाँ पे पुट करके इसको रजिस्टर कर देना है। अब रजिस्टर करने के बाद जो आपके पास इंटरफेस आएगा वो कुछ इस तरह से आएगा ये, ठीक है। जब आप ये रजिस्टर कर लोगे ना तो उसके बाद आपके पास लॉगिन का आएगा, सॉरी लॉगिन के लिए आएगा। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे पीछे करूँ तो आप यहाँ पे लॉगिन करोगे ना तो फिर आपने जो मेल दिया था और पासवर्ड दिया था ना वो यहाँ पे आपने पुट करना है। वहाँ यहाँ पे वो ईमेल देंगे और पासवर्ड देंगे, फिर आपने क्या करना है, इसको साइन इन कर देना है, ठीक है। साइन इन करने के बाद आपका ये फाइनल जो है ये पोर्टल शो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे दो स्कीम्स हैं, ठीक है। एक तो है work for skills internship program और दूसरी है build for skills internship program, ठीक है। और इन दोनों के बारे में जो डिस्क्रिप्शन है वो ये डाउनलोड प्रोग्राम ब्रीफ, इसको अगर क्लिक करेंगे तो एक हमारे पास पीडीएफ फाइल ये देखें आपको नजर आ रही है, ये डाउनलोड हो जाएगी, ठीक है। इसका भी इसी तरह से है और मैंने इसको भी हाईलाइट करके रख दिया, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। दोनों में वैसे सेम ही लिखा हुआ था, लेकिन आप इसको अपने बिहाफ पे अगर करना चाहो दोनों को डाउनलोड कर सकते हो, पढ़ सकते हो, नो इशू। हम सबसे पहले तो इसकी ये देख लेते हैं ब्रीफ कि इसमें दिया क्या हुआ है, फिर उसके बाद मैं आपको अप्लाई का, अप्लाई करने का तरीका बताऊंगी। तो मेरे पास यहाँ पे ये ओपन है, इसको मैंने जल्दी से हाईलाइट कर लिया था ताकि ज़्यादा लंबा चौड़ा ना पढ़ना पड़े। तो यहाँ पे जो है ना सबसे पहले work for skills internship program है, तो सेम ही था वो भी, बिल्ड फॉर स्किल भी, ठीक है ना। वैसे आप अपने बिहाफ पे पढ़ना चाहो तो कोई बात नहीं, इट्स अप टू यू, आप पढ़ सकते हो, ठीक है। Under the Work for Skills component of Ba-Ikhtiyar Naujawan Internship Program, 40,000 paid internships will be awarded to young graduates in public, private and development sector organization of Pakistan for a duration of 6 months. Okay, interns will receive a monthly stipend, uh, stipend of 25,000 to 40,000 conditional upon the timely completion and submission of their monthly deliverables. ठीक है, डिलीवरेबल्स कंप्लीट करेंगे तो ही कुछ मिलेगा, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद है certificate by their host organisation, ठीक है। जब आप सक्सेसफुली इसको कंप्लीट कर लोगे तो जो भी आपकी होस्ट ऑर्गेनाइजेशन होगी, चाहे वो प्राइवेट हो, पब्लिक हो या डेवलपमेंट सेक्टर हो, तो वो आपको सर्टिफिकेट भी देंगे। उसके बाद आ जाते हैं जी यहाँ पे हम candidates can apply for work for skill internship and build for skill internship, ठीक है। आप इन दोनों के लिए सिमल्टेनियसली यानी कि दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। फिर बाद में वो कर लेंगे कि जो जिसके लिए आप सिलेक्ट होगे तो उसमें रख लेंगे, बाकी एक्सक्लूड कर देंगे, ठीक है। ये यहाँ पे उन्होंने लिखा भी हुआ। उसके बाद अब हम जब मेन थिंग है वो देख लेते हैं, एलिजिबिलिटी देख लेते हैं। तो एलिजिबिलिटी क्या है, नेशनैलिटी आपकी पाकिस्तानी होनी चाहिए, ठीक है। लेवल ऑफ एजुकेशन जो है मिनिमम 16 इयर्स ऑफ एजुकेशन, यानी कि ग्रेजुएशन होनी चाहिए, मास्टर्स आपके पास या फिर बीएस जिसका भी हो 16 ईयर जो आपका कंप्लीट हुए हो। उसके बाद या फिर इससे हायर भी हो सकती है। उसके बाद minimum 14 years of education permissible for flood affected regions. तो अब जो फ्लड अफेक्टेड रीजन्स हैं उनमें जो वो अब वो भी आगे देख लेते हैं, उनके लिए 14 इयर्स भी मिनिमम जो है एजुकेशन वो रिक्वायर मतलब परमिसेबल है, ठीक है। उसमें कौन कौन से आते हैं, Balochistan, rural Sindh, south Punjab and Khyber Pakhtunkhwa merge district, ठीक है। और उसके बाद है end of last date degree, यानी कि लास्ट डिग्री की जो लास्ट डेट है वो क्या होगी, ठीक है। तो लास्ट डिग्री कंप्लीटेड आपकी जो लास्ट यानी कि जिसकी बेस पे आपने अप्लाई करना है तो वो डिग्री जो होगी within 2 years of the last date of internship application, ठीक है। Within 2 years of last date होनी चाहिए आपकी जो है लास्ट डिग्री जो होगी, ठीक है। और उसके बाद एम्प्लॉयमेंट स्टेटस जो है करंटली आप अनएम्प्लॉयड होने चाहिए और एज जो है आपकी थर्टी इयर्स से ज़्यादा ना हो, मीन्स के थर्टी इयर्स तक हो तो चलेगी। उसके बाद हम आ जाते हैं जी ड्यूरेशन पे। ड्यूरेशन पहले भी बता दिया सिक्स मंथ होगी, लेकिन अगर आपको ये छोड़नी है इंटर्नशिप तो आपने क्या करना है, विद इन वन मंथ पहले जो है आपने एक नोटिस देना है, जस्ट लाइक जैसे हम रेजिग्नेशन लेटर देते हैं, ठीक है ना, उसी तरह का प्रोसेस है। उसके बाद interns who leave the program after a minimum of 120 days of internship, ठीक है, अगर आप 120 डेज तक इंटर्नशिप को चलाते हो उसके बाद छोड़ना चाहते हो तो फिर वो आपको क्या करेंगे, आपको सर्टिफिकेट दे देंगे। ओके हो गया।
उसके बाद नेक्स्ट जो चीज़ें हैं उनमें से कंपनसेशन है वो पहले ही बताई हुई twenty five to forty thousand per month होगी, ठीक है। लेकिन वो भी उसके लिए कंडीशंस ये होंगी कि आपने जो भी आपको डिलीवरेबल्स वगैरह दिए जाएं उनको आप कंप्लीट करेंगे। ओके, एंड that's it, यही मुझे इंपॉर्टेंट लगी। इसके अलावा अगर आप पढ़ना चाह रहे हो तो आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। एप्लीकेशन प्रोसेस है कैसे आपने करना है, उसके बाद सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या होगा तो वो भी थोड़ा सा देख ही लेते हैं। Applicants will first be group by gender only for open merit, ठीक है। इसकी सबसे अच्छी बात ये थी, वैसे थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी थी कि ये ग्रुपिंग करेंगे जेंडर वाइज, ठीक है, मेल्स एंड फीमेल्स का, और then फिर उसमें से ये सिलेक्शन करेंगे, ठीक है ना। तो ये थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी अच्छी सही लगी थी मुझे, तो बाकी आपका आप लोगों का पता नहीं। उसके बाद प्लेसमेंट प्रोसेस है तो वो भी देख लेते हैं। Following the selection process an algorithm will match interns profile with the internship positions provided by employers. Matching will however he uh, be conditional upon the availability of internship positions. Placements of interns will be made by the Ministry of Planning, Development and Special Initiatives in light of the result of matching. चलें जी, ये वही करेंगे। उसके बाद है इंटर्नशिप डिलीवरेबल्स, तो मैं पढ़ूंगी तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, ज़्यादा कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, अब आप इसको खुद पढ़ सकते हो। बहुत सी जो बेसिक चीज़ें थी ना जो वाकई ही आपको बताने वाली थी वो मैंने बता दी, ठीक है। बाकी अब आप इसको खुद देख लीजिएगा। अब एक और चीज़ यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जब आप यहाँ पे लॉग इन करेंगे ना, ठीक है, उसके बाद कुछ आपके पास ना इस तरह से इंटरफेस शो हो जाएगा। अब हम अप्लाई फॉर करते हैं तो अप्लाई फॉर करने के बाद हमारे पास नेक्स्ट जो इंटरफेस आएगा वो भी आप लोग देख लें। हाँ जी, वो कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हुई हुई है इसलिए यहाँ पे कंप्लीटेड आ रहा है। उसके बाद आपने ये लेफ्ट साइड पे आपके पास जो है एप्लीकेशन फॉर्म आ रहा है, आपने इस पे क्लिक करना है, ठीक है। तो आपके पास एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा, वो आपने कर लेना है बस इसी तरह। और हाँ, यहाँ पे एक मेन जो चीज़ थी बताने वाली, यहाँ पे एक एनालिटिकल टेस्ट भी होगा, ठीक है, जस्ट लाइक वो क्विजेज वगैरह होंगे, उनको आपने सॉल्व करना है, ठीक है। तो वो भी एप्लीकेशन के जब सबमिशन हो रही होगी ना तभी आपका हो जाएगा, तो उसके लिए भी तैयार रहिएगा, ऐसे नहीं बैठ जाना बस एप्लीकेशन सबमिट करनी है जी। आपने अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स लेने हैं। यहाँ पे ये चीज़ मुझे बताना भूल गई कि आपने वैसे तो आप पढ़ेंगे ना इस पीडीएफ को तो इसको तो काफ़ी अच्छे से पढ़ लीजिएगा, एक दफ़ा पढ़ लीजिएगा, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है ना। तो उन्होंने कहा हुआ था यहाँ पे कहीं पढ़ा तो मैंने था, बट अभी मुझे नज़र भी नहीं आ रहा, खैर आप खुद देख लीजिएगा कि आपने अटेस्टेड डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। ओके, ये भी चीज़ क्लियर होगी। बस यही चीज़ एक रह गई थी जो मैं बताना भूल गई थी, वो मैंने आपको बता दी है। तो आपने अपनी जितनी भी डिग्रीज हैं उनके अटेस्टेड डॉक्यूमेंट रखने हैं अपने पास, ताकि वो आप यहाँ पे ऑन the वे जब आप हों एप्लीकेशन सबमिट करने के तो वो आप सबमिट करवा सकें। तो होपफुली ये वाली वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल रही होगी आपके लिए। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो काइंडली वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। आप बहुत कंजूसी करते हैं लाइक करने में, तो इस दफ़ा उम्मीद है कि आप लाइक कर देंगे। खैर फिर भी इट्स अप टू यू। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिल सकते सकें। और अपनी दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।